हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं संदीप कुमार। आज हम सुनेंगे सोमवार व्रत कथा। व्रत कथा प्राचीन काल की बात है। एक गांव में एक साहूकार रहता था। साहूकार बहुत अमीर था, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी। साहूकार अपने फंड्स को लेकर हमेशा चिंतित रहता था। साहूकार भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए सोमवार का व्रत रखता था और व्रत के दौरान भगवान शिव पार्वती की पूजा करता था और शाम को शिवलिंग पर दीपक जलाता था। साहूकार की पूजा अर्चना को देखकर एक दिन माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा कि हे प्रभु, ये साहूकार आपका परम भक्त है, प्रति सोमवार को विधि विधान से आपकी पूजा करता है। मुझे लगता है कि आपको उसकी मनोकामना की पूजा करनी चाहिए। शिव ने पार्वती जी के बात को सुनकर कहा, हे गौरी, यह संसार एक कर्म क्षेत्र है। जैसे एक किसान अपने खेत में बीज बोता है तो कुछ वक्त बाद उसे पेड़ मिलता है, उसी तरह इस संसार में आर्थिक जैसा कर्म करता है उसे उसका वैसा ही फल मिलता है। भगवान शिव भोले की इसके कर्मों में संतान सुख नहीं है, लेकिन माता पार्वती ने भोले भंडारी से दोबारा आग्रह किया और कहा, हे नाथ, फिर भी आप इसकी मनोकामना पूर्ण कर दीजिए। यह आपका परम भक्त है। अगर आपने अपने भक्तों की इच्छा को पूर्ण नहीं किया तो वह आपकी पूजा आराधना क्यों करेंगे। माता पार्वती के इतना आग्रह करने पर भगवान शिव ने कहा, ये साहूकार बहुत धनवान है और इसके कोई पुत्र नहीं है, इसलिए यह सदैव चिंतित रहता है। लेकिन इसके भाग्य में संतान योग ही नहीं है। लेकिन तुम्हारे आग्रह करने पर मैं इसे पुत्र प्राप्ति का वरदान तो दे देता हूँ, लेकिन इसका जो पुत्र हो भूखे व बारह सालों तक ही सीमित रहेगा। फिर रात्रि में साहूकार को स्वप्न में दर्शन दिए और कहा कि उसको जल्द ही पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी, लेकिन उसका पुत्र दीर्घायु नहीं रहेगा, बल्कि कुछ वर्ष तक ही सीमित रहेगा। ये सुनकर साहूकार बहुत प्रसन्न हुआ और साहूकार ने इस बात को सुनकर पूजा अर्चना जारी रखा। और कुछ दिनों बाद साहूकार की पत्नी गर्भवती हो गई और उसने एक सुंदर बालक को जन्म दिया। बालक के जन्म से घर पर हर्षोल्लास का माहौल था, लेकिन साहूकार खुरा नहीं था, क्योंकि उसको पता था कि उसके बालक का ये जीवन केवल अठारह वर्ष तक ही है और उसने किसी को भी यह बात नहीं बताई थी। शक हुआ तो साहूकार की पत्नी ने कहा कि अब सब्र करते रहना चाहिए, लेकिन मैंने मना कर दिया और शिक्षक नियुक्त करने के मामा को बुलाया और पैसे देकर उन्हें दोस्तों साथ काशी जाने का आदेश दिया। फिर साहूकार ने मामा भांजे से कहा कि काशी जाते समय रास्ते में यज्ञ करते हुए जाना और ब्राह्मणों को भोजन कराते हुए ही दोनों मामा भांजे ने ऐसा ही किया। काशी जाते वक्त इस रास्ते से मामा भांजे गुजर रहे थे। उसका राजा अपनी पुत्री का विवाह ऐसे राजकुमार से करवा रहा था जो कि निकालना था, यानी उसे एक हफ्ते दिखता नहीं था। दूल्हे का पिता इस बात से चिंतित था कि अगर दुल्हन पक्ष को ये पता चल गया कि दूल्हा अंधा है तो राजकुमारी विवाह के लिए मना कर देगी। इसलिए उसने शख्स साहूकार के पुत्र को देखा तो उसने सोचा कि मैं अपने बालक के स्थान पर तोरण के वक्त इस बालक को बिठा दूंगा और दुल्हन के पक्ष वालों को पता भी नहीं चलेगा। दूल्हे के पिता ने ताव आपके पुत्र को इस बात के लिए राजी किया। इस तरह साहूकार के उच्च स्तर के दूल्हे के कपड़े पहने और घोड़े पर चढ़कर तोरण की रस्म पूरी की। तोरण के बाद फेरों की जब बारी आई तो दूल्हे के पिता ने साहूकार के पुत्र से अनुरोध किया कि वह दुल्हन के साथ फेरे ले और विवाह संपन्न हो जाए। उस वक्त यह बात किसी को न बताए। मामा भी राजी हो गया और विवाह समारोह भी निपट गया।
और शादी संपन्न होने के बाद मामा भांजा काशी के लिए प्रस्थान कर गए, परंतु साहूकार के पुत्र ने दुल्हन के कपड़ों पर लिख दिया कि तुम्हारी शादी मुझसे हुई है, लेकिन जिसके साथ तुम शुरू की वह एक आंख वाला आदमी है और मैं काशी में शिक्षा ग्रहण करने जा रहा हूँ। जब राजकुमारी ने पढ़ी तो उसने राजकुमार के साथ जाने से इनकार कर दिया और अपने पिता से कहा, यह मेरा पति नहीं है, मेरा पति शिक्षा ग्रहण करने काशी गया है। जब ये बात फैल गई तो मजबूरी में दूल्हे के पिता को सारी बात बतानी पड़ी और दुल्हन के पिता ने भी अपनी बेटी को भेजने से इनकार कर दिया। इधर मामा भांजे दोनों काशी पहुंच गए और बालक शिक्षा ग्रहण करने लगा और मामा ने यज्ञ करवाना शुरू कर दिया। सप्ताह शुक्र का पुत्र बारह साल का हो गया तो एक दिन अपने मामा से बोला कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है और वह सोने अंदर जा रहा है। साहूकार का पुत्र अंदर सोने गया और उसे मृत्यु हो गई। कुछ देर बाद जब मामा अंदर पहुंचे, उन्होंने जब अपने भांजे को मरे हुए देखा तो वह बहुत दुखी हुए, परंतु वह रो नहीं सकते थे वरना उनका ज्ञान अधूरा रह जाता। इसलिए मामा ने वापस जाकर यज्ञ पूरा किया और ब्राह्मणों का भोजन कराने के बाद मामा अपने मृत भांजे को देखकर रोने लगे। उसी वक्त उसी मार्ग से पार्वती उतर रहे थे। माता पार्वती ने किसी के रोने की आवाज सुनी तो उन्होंने शिव जी से कहा कि प्रभु, कोई मनुष्य रो रहा है, संयुक्त के दुखों को दूर कर देते हैं। पार्वती मामा के पास गए और उन्होंने जब मृत बालक को देखा तो हैरान हो गई, क्योंकि वह भगवान शिव के आशीर्वाद से साहूकार का पुत्र था। माता पार्वती ने कहा, ये तो साहूकार का पुत्र है, एक चीज को आपने केवल बारह वर्ष तक अपने जीवन के कपड़े पहने और घोड़े पर चढ़कर तोरण की रस्म पूरी की। तोरण के बाद फेरों की जब बारी आई तो दूल्हे के पिता ने साहूकार के पुत्र से अनुरोध किया कि वह दुल्हन के साथ फेरे ले और शब्द विवाह संपन्न हो जाए। इस तरह से वह अपने फेरे के लेने के बाद दुल्हन को कहा कि तुम सोमवार व्रत करते रहो, तुम्हारी सारी मनोकामना पूर्ण होगी। और माता पार्वती ने उसे ये भी कहा कि तुम शिव की पूजा में लीन हो जाओ और प्रार्थना करो, तुम्हारा पति तुम्हें बहुत जल्द प्राप्त होगा। तब दुल्हन ने अपना काम शुरू कर दिया और अपना पति को फिर से पा लिया।